1947 में भारत और पाकिस्तान के बटवारे के बाद 85 वर्सिय जगदीस लाल अहुजा 12 वर्स की उम्र में पाकिस्तान से भारत आ गए थे खुद की आर्थिक इस्तिती कमजोर होने के बावजूद जगदीस लाल अस्पताल के बाहर रोजाना लगभग 25 सो भूखे मरीजों को खाना खिलाते हैं मरीजों को दाल, चावल, रोटी, हलवा और केला दिया जाता है और बच्चों को टौफी भी दी जाती है जगदीस लाल अहुजा लोगों के बीच लंकर बाबा के नाम से भी मसहूर है भारत सरकार इन्हें पदमस्री से भी समानित कर चुकी है